नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS Leaders. खबर आ रही है भोपाल से। इस साल नवंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग ने मध्य प्रदेश सरकार से तीन साल से एक ही जिले में पदस्थ कलेक्टर और एसपी को हटाने को कहा है। चुनाव आयोग ने शुक्रवार को इस साल जिन पाँच राज्यों में विधानसभा के चुनाव होना है, उनमें मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना और मिजोरम के चीफ सेक्रेटरी और सीईओ को पत्र लिखा है। वहीं आयोग से सरकार से ऐसे अधिकारियों की जानकारी मांगी है जो फील्ड पोस्टिंग में लगातार तीन साल से एक ही जगह जमे हुए हैं। आयोग ने मुख्य सचिव और मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी से 31 जुलाई तक रिपोर्ट मांगी है। आयोग के इस कदम के बाद से मध्य प्रदेश के दतिया, पन्ना और टीकमगढ़ के कलेक्टरों का हटना तय माना जा रहा है। इन तीनों कलेक्टरों के तीन साल का कार्यकाल चुनाव कार्यक्रम घोषित होने के दौरान हो रहा है, इसलिए इन्हें हटाया जाना तय है। गौरतलब है कि मध्य प्रदेश विधानसभा का कार्यकाल 6 जनवरी 2024 को पूरा हो रहा है। इसके पहले नई विधानसभा का गठन होना है। आपको बता दें, चुनाव ड्यूटी से जुड़े अफसरों में जिनके एक ही जिले में पिछले चार सालों में तीन साल पूरे हो गए हैं, उनमें कलेक्टर, ADM, SDM, deputy कलेक्टर, तहसीलदार, नायब तहसीलदार और आरआई को हटाया जाएगा। इसके साथ ही IG, SP, additional SP, DSP, TI और एसआई को हटाया जाएगा। इसके साथ ही पिछले विधानसभा या लोकसभा चुनाव में शिकायतों के आधार पर चुनाव आयोग ने जिन अफसरों को हटाया है उन्हें भी हटाया जाएगा। गृह जिलों में पदस्थ अफसरों को भी हटाया जाएगा। इन अधिकारियों को हटाने में समय सीमा की कोई बाध्यता नहीं है। इसमें छह महीने, एक साल से लेकर तीन साल वाले अफसर हटेंगे। वहीं चुनाव ड्यूटी से जुड़े अफसरों में डॉक्टर्स, इंजीनियर, शिक्षक, प्रिंसिपल के ट्रांसफर नहीं किए जाएंगे।